नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम जो 5 जुलाई को पेपर हुआ था mts का, उसकी shift 2 करने जा रहे हैं और फर्स्ट करवा दिए, उसको भी जाके देख लीजिए। और फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बैग को साढ़े बारह परसेंट की छूट पर बेचा जाता है। बैग का अंकित मूल्य इतना है और अर्जित लाभ पच्चीस परसेंट है। बैग का क्रय मूल्य कितना होगा? देखो साढ़े बारह परसेंट छूट का मतलब एक बटे आठ, यानी कि आठ अगर अंकित मूल्य है, एक की छूट देंगे तो सात रुपये में बेच रहा है ना, यानी कि सात आठ की वैल्यू दी है चौंसठ सौ, कितना गुना हो रहा है आठ सौ गुना। इसका आठ सौ गुना करेंगे तो आठ सत्ते छप्पन सौ हो गया। ये छप्पन सौ क्या आ गया तुम्हारा, सेलिंग प्राइस आ गया। अब इसी सेलिंग प्राइस पर क्या हो रहा है, वो कॉस्ट प्राइस पर पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट, यानी पच्चीस चौकू सौ, यानी कि चार की चीज़ क्या कर रहा है पाँच में बेच रहा है। काट दो, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, जीरो हो गया। सीपी बराबर क्या आ गया जीरो, चार दूनी आठ, चवालीस सौ अस्सी। अगला सवाल, पी बराबर दिया गया है, क्यू बराबर दिया गया है, निकालना है पी अपान क्यू का होल स्क्वायर। देखो यहाँ से दो दूनी चार, छः दूनी बारह आ गया ऊपर, ये हो गया तीन दूनी छः, दो चौकू आठ, यानी कि चार तिया बारह, पी बराबर आ गया तीन। यहाँ से लिखेंगे चार तिया बारह, तीन से दो गया एक बचा ऊपर, यहाँ हो गया चार बटे तीन गुणे बारह, तीन चौकू बारह, चार चौकू सोलह, यानी क्यू बराबर आ गया एक बटे सोलह। वैल्यू पुट कर दो तीन बटे एक बटे सोलह, सोलह ऊपर चला जाएगा यानी कि अड़तालीस का स्क्वायर, अड़तालीस पचास से कितना कम है दो, दो का स्क्वायर लिख दो चार, पच्चीस से दो कम करके लिख दो तेईस, आंसर आ गया। अगला सवाल, परम अकेले एक काम को चौबीस घंटे में पूरा कर सकता है और चरण अकेले उसी काम को तीस घंटे में पूरा कर सकता है। यदि वे एक साथ कार्य करते हैं तो वे एक दिन में उस कार्य का कितना भाग पूरा कर देंगे। देखो परम था वो चौबीस घंटे में कर रहा था, चरण कर रहा था तीस घंटे में। एलसीएम लेंगे तो आ गया एक सौ बीस टोटल काम, यानी कि एक घंटे में ये कितना कर रहा था पाँच, ये कर रहा था चार। अब वो कह रहा है एक दिन में कितना कर देंगे, पाँच चार नौ, यानी कि नौ गुणे एक बटे एक सौ बीस हो गया, तो नौ बटे एक सौ बीस, तीन तिरका नौ, तीन चौकू बारह, यानी कि तीन बटे चालीस आंसर। अगला सवाल, यदि एक निश्चित राशि पर दो वर्ष का साधारण ब्याज बारह सौ है तो उसी राशि पर पाँच वर्ष का साधारण ब्याज कितना होगा। देखो दो साल का बारह सौ है तो एक साल का कितना हो गया ब्याज छः सौ रुपये, और फिर पाँच साल का कितना हो जाएगा पाँच छक्के तीस, यानी कि तीन हज़ार रुपये आंसर। अगला सवाल, तीन बटे सात of five upon eleven plus eight upon seven divide by twenty four upon twenty one. चलिए देखो इसको सॉल्व करते हैं। Three upon seven multiply five upon eleven हो गया, plus eight upon seven sign change करेंगे तो इक्कीस ऊपर चौबीस नीचे आ गया, माइनस का ग्यारह बटे छप्पन इंटू अठारह बटे तैंतीस, ग्यारह तिया तैंतीस हो गया, तीन छः अठारह हो गया।
और यहाँ से देखो पाँच तीन पंद्रह बटे सतहत्तर हो गया, प्लस आठ तीन चौबीस हो गया, सात तीन इक्कीस हो गया, ये एक बचा माइनस का दो तीन छः हो गया, दो दूनी चार हो गया, दो अट्ठे सोलह हो गया, यानी कि तीन बटे अट्ठाईस हो गया। यहाँ से अगर काटते हैं एलसीएम यहाँ से लेंगे तो सतहत्तर इंटू अट्ठाईस हो गया एलसीएम, जबकि यहाँ सात कॉमन था तो यहाँ पर अट्ठाईस ना लो चार हो गया, ठीक है। यहाँ करेंगे पंद्रह चौकू साठ, यहाँ हो गया कितना सतहत्तर गुणे अट्ठाईस, यहाँ हो गया चार, अट्ठाईस चार सत्तर अट्ठाईस, ग्यारह ग्यारह तीन तैंतीस, साठ से तीस गया कितना बचा तीस, तीस से तीन गया सत्ताईस, प्लस का सतहत्तर यानी कि सात गुणे ग्यारह गुणे अट्ठाईस हो गया, यानी कि सात अट्ठे छप्पन छः हासिल लगा पाँच, सात दूनी चौदह, चौदह पाँच उन्नीस गुणे ग्यारह हो गया, छः नौ छः पंद्रह पाँच हासिल लगा एक, नौ एक दस एक ग्यारह के एक हासिल लगा एक दो, यानी कि इक्कीस सौ छप्पन बटे सतहत्तर गुणे चार। नीचे चार सत्ते अट्ठाईस हो गया, चार सत्ते अट्ठाईस दो तीस, यानी कि तीन सौ साठ देखो नीचे किस में मिल रहा, केवल इसमें मिल रहा, आंसर आ गया। अगर नीचे यूनिट डिजिट पे काम करते फिर भी आंसर आ जाता। देखो यहाँ से एलसीएम ले, ले लिया था, जैसे यहाँ देखो चार सत्ते अट्ठाईस यानी आठ मिलना चाहिए था, तो आंसर एक ही था। अगला सवाल, एक्स और वाई का औसत दस एक्स है, यानी x plus y upon two बराबर दस एक्स है, तो यहाँ से वाई की वैल्यू निकालनी है, दस दूनी बीस हो जाएगा, बीस से एक या उन्नीस, एक्स आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, यदि ब्याज दर पाँच परसेंट वार्षिक है और चक्रवृद्धि ब्याज के मामले में ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित होता है तो पाँच हजार रुपये की धनराशि पर दो वर्षों में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर। अगर देखो यहाँ से मूलधन मान लें सौ है तो इसका अगर डिफरेंस निकालना हो तो आर स्क्वायर अपॉन हंड्रेड होता है। आर स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी, पच्चीस बटे सौ हो गया, यानी कि पॉइंट टू फाइव हो गया अंतर। डिफरेंस हो जाता है किसका, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का दो साल का। सौ की वैल्यू कितनी दी थी, पाँच हज़ार, निकालना था पॉइंट टू फाइव की वैल्यू, यानी कि पाँच हज़ार बटे सौ गुणे दशमलव दो पाँच, ये कट गया, पच्चीस पंजे कितना हो गया एक सौ पच्चीस, यानी बारह दशमलव पाँच आंसर आ गया। राहुल ने छप्पन हज़ार पाँच सौ में एक सौ बीस टेबल खरीदी, यदि उन टेबलों में से सत्तर का औसत मूल्य इतना है तो शेष पचास टेबलों का औसत मूल्य क्या होगा। देखो एक सौ बीस टेबल इतने में खरीदी, सत्तर का कितना है चार सौ पचास है औसत मूल्य, यानी सत्तर गुणे चार सौ पचास कर दो, डबल जीरो हो गया, सात पंजे पैंतीस, सात चौक अट्ठाईस और तीन इकतीस हो गया, यानी कि छप्पन हज़ार पाँच सौ में से घटा दो इसको तो बचा कितना, पाँच हज़ार बचा, सॉरी पच्चीस हज़ार बचा। पच्चीस हज़ार में डिवाइड कर दो कितने का, पचास का, यानी कितना आ गया पाँच सौ रुपये। अगर यहाँ पर सीधा एवरेज दिया होता है एक सौ बीस का तो हम इस तरीके से लगा सकते थे, एक सौ बीस का एवरेज लिखते, सत्तर का एवरेज लिखते और पचास का एवरेज निकाल लेते, कुछ एवरेज एज्यूम करके। अगला सवाल, कर से पहले एक सोफे का मूल्य चौबीस हज़ार है, यदि इस पर लागू बिक्री कर बारह बारह सौ है तो बिक्री कर का प्रतिशत कितना है, तो बारह सौ बटे चौबीस हज़ार हो गया, गुणे सौ कर दो, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, बारह दूनी चौबीस, दो पंजे दस, पाँच परसेंट। अगला सवाल।
अमेरिकन फुटबॉल को अपने पसंदीदा खेल के रूप में चुनने वाले छात्रों की अधिकतम संख्या किस विद्यालय में है? देख लो किस में है, सत्तावन, उनतीस, छप्पन, उनसठ। उनसठ सबसे ज़्यादा है। अगला सवाल देखो, पाँच सौ बारह, छः सौ बीस, चार सौ अट्ठाईस और पाँच सौ अस्सी का औसत बताना है। इन सबको जोड़ दो, दो आठ दो दस की जीरो हासिल लगा एक, दो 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 चार दो छः छः आठ छः चौदह चार हासिल लगा एक, छः छः बारह, बारह चार सोलह, सोलह पाँच इक्कीस बटे चार कर दो, चार पंजे बीस, चार तीन बारह, चार पंजे बीस। अगला सवाल, एक व्यक्ति द्वारा 300 मीटर की दूरी 27 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से कितने समय में तय की जा सकती है? देखो 27 दिया है, 27 को चेंज कर दो मीटर प्रति सेकंड में, यानी पाँच बटे अठारह हो गया। नौ तीन सत्ताईस, नौ दूनी अठारह, यानी पाँच तीन पंद्रह बटे दो मीटर प्रति सेकंड आ गया। इसे डिवाइड कर दो, एस बराबर क्या होता है, डी अपॉन टी होता है। हमें निकालना क्या है, समय, यानी टी बराबर डी अपॉन एस हो गया। डी की वैल्यू 300 मीटर है, स्पीड है तुम्हारी 15 और दो ऊपर चला जाएगा, पंद्रह दूनी तीस हो गया, बीस दूनी चालीस सेकंड आंसर। अगला सवाल, एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई की पाँच गुनी है, यदि इसकी चौड़ाई 10 सेंटीमीटर है तो आयत का क्षेत्रफल, चौड़ाई की पाँच गुनी है क्या लंबाई, यानी 50 हो गया। क्षेत्रफल क्या होता है, एल इंटू बी होता है, यानी 50 गुणे दस, आंसर कितना आ गया, 500 सेंटीमीटर। अगला सवाल, एक खाली टंकी को नल ए छः घंटे में भर सकता है, उसी भरी टंकी को नल बी अकेले आठ घंटे में खाली कर सकता है। यदि उन्हें ए से शुरू करते हुए वैकल्पिक घंटों में खोला जाता है तो टैंक पहली बार कितने समय में भरेगा? देखो ए कर रहा है छः घंटे में फुल और बी कर रहा है आठ घंटे में खाली। ये खाली करने वाला, ये भरने वाला, इनका एलसीएम लेंगे, टोटल आ जाएगी टंकी की क्षमता कितनी है। तो एलसीएम लिया चौबीस, छः चौक चौबीस, आठ तीन चौबीस। अब यहाँ से देखो, पहले चार भरेगा फिर तीन खाली होगा, फिर चार भरेगा फिर तीन खाली होगा। इसी टाइप का आता है एक बंदर वाला सवाल, वो कुछ चढ़ता है फिर उतरता है, फिर चढ़ता है फिर उतरता है। तो इसमें क्या होता है, जैसे टोटल वर्क आया उसमें से जो पहला काम कंप्लीट होता है, यानी पहला काम ये चार क्षमता है ना, ये कंप्लीट हो रहा है, इसको माइनस कर दो, तो बचा काम कितना, बीस काम बचा। अब जो चैन चल रही है उससे इसको डिवाइड करते हैं, तो कितना काम हो रहा है दो घंटे में, एक काम हो रहा है, बीस बटे एक कर दो, यानी कि ये बीस हो गया। दो घंटे का था तो दो का मल्टीप्लाई यानी चालीस ये हो गया। एक हम ये स्टार्टिंग का माइनस कर चुके तो इकतालीस आंसर आ जाएगा, यानी कि इकतालीस घंटे में टंकी पूरी भर जाएगी। अगला सवाल, दो मित्रों के वेतन का अनुपात तीन अनुपात चार है, उनके वेतन का अंतर तीन हजार है, यानी कि इनका डिफरेंस एक बराबर दिया है तीन हजार। तो पूछा गया योग कितना होगा, चार तीन सात बराबर पूछा, यानी कि इक्कीस हजार आंसर हो गया। अगला सवाल।
यदि दिए हुए वर्ष के दौरान इन आठ ब्रांडों द्वारा बेची गई कारों की कुल संख्या अट्ठाईस सौ है, यानी कि ये आठ कार कितना हंड्रेड परसेंट बेच रहे हैं, इसी की वैल्यू थी अट्ठाईस सौ। पूछा गया बी टू और बी सिक्स में अंतर, यानी कि ये पंद्रह हो गया और बी सिक्स आठ हो गया, पंद्रह और आठ में डिफरेंस कितना होता है सात का, सात परसेंट की वैल्यू पूछी गई थी, यानी कि दो जीरो तो कटी गए इससे, सात अट्ठे छप्पन हासिल लगा पाँच, सात दूनी चौदह, पाँच उन्नीस। अगला सवाल, एक बंद बेलन के आधार का क्षेत्रफल इतना है। बेलन का आधार क्या होता है, जैसे ये बेलन है, बेलन का आधार सर्कल टाइप का होता है, यानी पाई आर स्क्वायर बराबर दिया था तेरह सौ छियासी, ऊंचाई यानी कि एच बराबर दिया था बीस, तो बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, टोटल सरफेस एरिया होता है two pi r h plus r होता है। जब अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो two pi r h plus two pi r square, pi r square की वैल्यू तेरह सौ छियासी, यानी तेरह सौ छियासी गुणे कितना हो गया, दो हो गया। पाई टू पाई आर क्या हो गया, बेलन बेस का पेरीमीटर हो गया। ठीक है, या तो इस तरीके से कर लो या तो यहाँ से रेडियस निकाल लो, बाईस बटे सात गुणे आर स्क्वायर बराबर तेरह सौ छियासी, तो ग्यारह दूनी बाईस हो गया, ग्यारह एकम ग्यारह हो गया, दो बचा, ग्यारह दूनी बाईस, छः बार चला गया, यहाँ से दो छक्के बारह, दो तिया छः, यानी आर बराबर क्या हो गया, ये नौ गुणे सात हो गया, एक सात ऊपर पहुंच जाएगा, तो ये आ गया तीन गुणे सात। वैल्यू पुट कर दो, दो गुणे बाईस बटे सात गुणे आर की वैल्यू क्या आ गई, तीन गुणे सात, एच की वैल्यू बीस आ गई, और यहाँ पर प्लस कितना था, दो छक्के बारह, दो अट्ठे सोलह, एक सत्रह, तेरह दूनी छब्बीस, एक सत्ताईस। ये सात से सात काट दो, तीन दूनी छः हो गया, छः दूनी बारह की दो, हासिल लगा एक और एक तेरह, गुणे बीस हो गया, प्लस कितना हो गया सत्ताईस बहत्तर। तो यहाँ से देखो जीरो आ गया, और दो दूनी चार, दो तीन छः, दो एक कम दो, जोड़ दो सत्ताईस बहत्तर, तो दो सात चार ग्यारह के एक हासिल लगा एक, सात सात चौदह चार हासिल लगा एक, तीन तीन दो पाँच, आंसर आ गया। या तो ग्यारह की डिविजिबिलिटी चेक कर लेते, क्योंकि दोनों में पाई कॉमन होता है, तो देखो आठ तीन ग्यारह, दो एक तीन ये नहीं होता, सात तीन दस और दो नहीं होता, पाँच एक छः, चार दो छः ये हो जाता, ये छः एक सात, दो एक तीन ये भी नहीं होता, आंसर यहाँ से भी आ जाता, ये सरल पड़ता ऑप्शन अगर देख लेते। अगला सवाल, दो ट्रेन सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा और पचासी किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक दूसरे की ओर बढ़ रही हैं, उनकी लंबाइयां क्रमशः इतनी और इतनी हैं, वे एक दूसरे को पूरी तरह पार करने में कितना समय लेंगे। देखो हमें पता है क्या दोनों की दूरी जोड़नी पड़ती है, लंबाई सॉरी, तो दोनों की लंबाई जोड़ेंगे, ये हो गया छः चार सौ साठ।
दोनों क्या एक दूसरे की तरफ चल रहे हैं, यानी चालें जुड़ जाएंगी, यानी पाँच आठ सात पंद्रह। इसे ये किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज कर लिया, अठारह ऊपर कर दो। अब यहाँ से क्या करोगे, काट लोगे और कुछ नहीं। पाँच तिया पंद्रह हो गया, पाँच एकम पाँच हो गया, यहाँ करेंगे पाँच ने पैंतालीस, पाँच दूनी दस, यहाँ लगभग तीन बार चला जाए। इकतीस तिया तिरानवे होता है, नहीं अठारह तिया चौवन बटे पाँच हो गया, पाँच एकम पाँच भाग जाएगा नहीं जीरो, और पाँच अट्ठे चालीस, दस दशमलव आठ सेकेंड आ गया। यानी कि इन्होंने भी राउंड ऑफ करके ही सवाल किया है। ठीक है, अगला सवाल, रवि द्वारा खरीदी गई एक मेज का क्रय मूल्य सोलह सौ था। रवि ने इस मेज को दस परसेंट की हानि पर बेचा। रवि ने मेज किस मूल्य पर बेची, यानी सोलह को चीज दस परसेंट हानि यानी नब्बे परसेंट की चीज, सोलह ने में एक सौ चवालीस यानी चौदह सौ चालीस में बेचा। हुआ क्या, हमने मान लिया देखो सीपी अगर सौ था, दस परसेंट की हानि पर बेचता यानी सौ का दस परसेंट निकालते दस आता, माइनस करते यानी नब्बे में बेचा, तो सौ बराबर कितना दिया था सोलह सौ, और नब्बे बराबर हमें निकालना था, ये सोलह गुना हो रहा है यानी इसका सोलह गुना एक सौ चवालीस। अगला सवाल, एस वन और एस सिक्स में प्राप्त कुल अंक एस फोर में छात्र द्वारा प्राप्त अंकों के लगभग कितने परसेंट है। एस वन और एस सिक्स, एस वन ये है और एस सिक्स तुम्हारा ये है, दोनों को जोड़ दो, नौ छः पंद्रह की पाँच हासिल लगा एक, दस, दस पाँच पंद्रह। और कह रहा है एस फोर में प्राप्त, एस फोर कहाँ है, ये है, यानी बराबर इकहत्तर का लगभग कितने परसेंट है ये पूछा है। ठीक है, तो यहाँ से कर लेंगे पंद्रह पाँच डबल जीरो बटे इकहत्तर हो गया। यहाँ से इसको डिवाइड कर दो, इकहत्तर divide by one five double zero, दो बार चला जाएगा, दो एकम दो, दो सत्ते चौदह, पाँच से दो गया तीन, पाँच से चार गया एक बटे जीरो। आप देखो इकहत्तर दूनी कितना हो जाएगा, एक सौ बयालीस ज़्यादा हो जाएगा, नहीं एक बार जाएगा। जैसे ही दो एक मिला आंसर मिल गया हमको, दो एक आठ दशमलव तीन एक आंसर हो गया। अगला सवाल देखो, पी अपॉन थ्री बराबर Q upon five R upon two, अगर ऐसा कुछ भी दिया हो ना तो पी बराबर तीन मान लो, क्यू बराबर पाँच, आर बराबर दो, वैसे कर सकते हैं इक्वल, लेकिन ऐसा अगर आपको प्रैक्टिस में होगा ना तो जल्दी कर लेंगे सवाल। तीन रख दो, पाँच दूनी दस रख लो, आर बराबर कितना दो, तीन दूनी छः रख लो, दस तीन तेरह, तेरह छः उन्नीस हो गया, आंसर यहीं से मिल गया। बाकी रख लो, पी की वैल्यू तीन, क्यू की वैल्यू पाँच प्लस दो, पाँच तीन आठ दो दस, आंसर आ गया। अगला सवाल, एक वस्तु का विक्रय मूल्य इस वस्तु को बेचने पर हुई हानि का तीन गुना है, हुई हानि का तीन गुना है। देखो मान लो जैसे हानि एक रुपए की हुई तो विक्रय मूल्य कितना हुआ होगा, यानी सेलिंग प्राइस तीन गुना, यानी कि उसका जो सीपी रहा होगा तीन है ना, और हानि एक रुपए की हो रही तीन को बेचने में, यानी कि वो ज़्यादा रहा होगा, यानी कि चार रुपए का सीपी रहा होगा। तो एक्चुअल में कितना रहा, एक रुपए का लॉस हुआ बटे चार गुणे सौ, यानी कितना आ गया पच्चीस परसेंट। अगला सवाल, एक त्रिभुज की तीन भुजाएं ये दी गई है, त्रिभुज का क्षेत्रफल ये है, देखो पाइथागोरन ट्रिपल एट, तो एक बटे दो इक्कीस गुणे बीस, यानी आंसर कितना आ गया दो सौ दस सेंटीमीटर स्क्वायर। अगला सवाल।
X का 35% बराबर 700 का साढ़े बयालीस परसेंट, यानी x का 35% और 700 का साढ़े बयालीस परसेंट, यानी बयालीस दशमलव पाँच बटे सौ। ये तो इनसे कटी जाना, पैंतालीस दूनी कितना हो गया, सत्तर हो गया। तो x बराबर कितना आ गया, ये देखो जीरो से ये पॉइंट चला गया, दो पंजे दस, दो दूनी चार, दो चौकू आठ। अगला सवाल, 200 और 400 के बीच ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो 6 और 5 दोनों से विभाज्य हैं, यानी कि दोनों से विभाज्य मतलब यानी 30 से विभाज्य हैं। तो 30 से देखो पहली संख्या कौन सी आ रही है, 210 आ रही, और 400 से पहले कौन सी आ जाएगी, 390। इन दोनों का डिफरेंस 390 माइनस 210 बटे डिफरेंस 30 का है प्लस वन, यानी कि last term minus first term upon difference हो गया प्लस का वन हो गया। तो यहाँ से देखो जीरो नौ से एक गया आठ, तीन से दो गया एक बटे तीस हो गया प्लस का वन हो गया, तीन छः अठारह, यानी कि आंसर क्या आ गया सात। अगला सवाल, ये देखो mts का जो हमारा 5 जुलाई को पेपर हुआ था शिफ्ट टू, वो हमने कंप्लीट कर ली है। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।